तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ यहाँ पे Nifty एंड bank Nifty की एक बहुत ही बेहतरीन स्ट्रेटजी मैं शेयर करने वाला हूँ, जिसका नाम है यहाँ पे ताबड़तोड़ स्ट्रेटजी। इस स्ट्रेटजी से आप 50 से 100 पॉइंट, 100 से 200 पॉइंट, इवन 500 पॉइंट तक आप वहाँ पे कैप्चर कर सकते हो। कैसे स्ट्रेटजी को वहाँ पे इंप्लीमेंट करना है, क्या उसके वहाँ पे रूल्स है, कहाँ पे आपकी एंट्री होने वाली है, कहाँ पे आपकी एग्जिट होने वाली है, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। मेक श्योर करना चैनल पे पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मेरा नाम है Mausam Nagpal, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। चलो जी शुरू करते हैं। सो welcome back everyone, आज हम यहाँ पे शुरू करने वाले हैं ताबड़तोड़ स्ट्रेटेजी। ये जो स्ट्रेटेजी है यहाँ पे आपकी Nifty हो गया एंड आपकी यहाँ पे bank Nifty हो गया, दोनों में ये स्ट्रेटेजी यहाँ पे काम करने वाली है। इसकी अगर मैं एक्यूरेसी की यहाँ पे बात करूँ तो आपको 80% तक एक्यूरेसी यहाँ पे आराम से मिल जाएगी, जिसका मतलब ये है कि अगर आप यहाँ पे 10 ट्रेड लेते हो, 10 में से 8 ट्रेड आपके यहाँ पे सही जा सकते हैं एंड जो 2 ट्रेड है उसमें आपका स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। ठीक है, कोई भी स्ट्रेटेजी आपको पता है 100% कोई एक्यूरेट नहीं होती है, बट ये स्ट्रेटेजी में आपको जो पॉइंट्स है जो आपका यहाँ पे आप प्रॉफिट कमा सकते हो। अगर मैं यहाँ पे Nifty की बात करूँ तो आपको आराम से 50 से 70 पॉइंट्स आपको मिल सकते हैं। अगर मैं bank Nifty की यहाँ पे बात करूं तो आपको 100 से 200 पॉइंट्स भी मिल सकते हैं। और अगर आपको इसमें ट्रेलिंग करनी आती है तो ये 200 से आपके 500 पॉइंट्स, जो कि आजकल यहाँ पे bank Nifty की मूवमेंट जैसे चलती है, तो आपको 500 पॉइंट्स भी मिल सकते हैं अगर आप उसको सही ढंग से ट्रेल करोगे तो। तो क्या स्ट्रेटेजी है, क्या इसके यहाँ पे रूल्स है, हम यहाँ पे जानते हैं। It's my humble request, rules यहाँ पे जानने से पहले एक बार कॉपी पेन अपना साथ में रख लीजिए, क्योंकि जो मैं आपको यहाँ पे रूल्स लिखवाने वाला हूँ साथ साथ आप कॉपी में लिखते जाएंगे। जब हम इसकी यहाँ पे बैक टेस्टिंग करेंगे तो आपके लिए वो रूल्स को पढ़ के फटाफट जो मैं आपको चीज़ वहाँ पे समझा रहा हूँ वो आपको समझने में बहुत ईजी होगा। इसलिए बोल रहा हूँ साथ साथ रूल्स अपनी कॉपी में लिखते जाइए कहीं पे। ठीक है जी, जो पहला यहाँ पे रूल आता है वो है जो हम इंडिकेटर इस स्ट्रेटेजी में यहाँ पे यूज करने वाले हैं वो है यहाँ पे दो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को हम यहाँ पे यूज करेंगे। दोबारा मैं यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ, ये एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। दो तरह की यहाँ पे मूविंग एवरेज होती है, एक सिंपल मूविंग एवरेज होती है, ठीक है, एक यहाँ पे एक्सपोनेंशियल होती है। दोनों में फर्क ये है कि एक्सपोनेंशियल जो मूविंग एवरेज होती है ना वो थोड़ी सी आपको एक्यूरेसी अच्छी दे देता है। देखो आप यूज करने को सिंपल मूविंग एवरेज ही यूज कर सकते हो, बट एक्सपोनेंशियल में आपको थोड़ा सा एक्यूरेसी अच्छी मिल जाती है, इसलिए मैं एक्सपोनेंशियल को वहां पे प्रेफर करता हूं। नेक्स्ट यहाँ पे जो रूल आ रहा है, जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो मैंने आपको दो बोली है, उसकी पहली एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का हम वहां पे सेटिंग क्या करेंगे, 40 रखेंगे उसका और फील्ड यहाँ पे रखेंगे हाई। ठीक है, ये आप साथ साथ कॉपी में लिखते जाइए, इसका 40 रखेंगे एंड इसमें हाई रखेंगे। जो इसका यहाँ पे नेक्स्ट रूल आ रहा है, जो दूसरी मूविंग एवरेज है वो यहाँ पे होगा इसका 40 एंड लो। ठीक है, दूसरा एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का 40 होगा और साथ में इसकी जो हम फील्ड रखेंगे वो यहाँ पे लो रखेंगे। कैसे आपको इन चीज़ों को इंप्लीमेंट करना है हम सब कुछ वहाँ पे टर्मिनल में जाके देखने वाले हैं। एक बार जो मैं आपको यहाँ पे रूल्स लिखवा रहा हूँ इसको आप यहाँ पे ज़रूर लिख लीजिए। हर चीज़ हम टर्मिनल पे जाके बैक टेस्टिंग करेंगे, एक एक चीज़ आपको समझाऊंगा कैसे इसको यहाँ पे यूज़ करना है। टाइम फ्रेम यहाँ पे आ गया 30 मिनट्स का टाइम फ्रेम हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं, चाहे वो Nifty है चाहे वो वहाँ पे बीएनएफ है, bank Nifty है। ठीक है, दोनों में हम यहाँ पे 30 मिनट्स का टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे।
इसके बाद यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रूल आता है, ये रूल को ध्यान से समझना जो मैं चीज़ यहाँ पे समझा रहा हूँ। फॉर अपसाइड जब हम यहाँ पे ऊपर को खेलते हैं तो यहाँ पे हमें सबसे पहली चीज़ क्या देखनी है, कैंडल की strength. If candle with strength, इसका यहाँ पे मतलब क्या है, एक एक वर्ड को यहाँ पे समझते जाइए। कैंडल की स्ट्रेंथ का मतलब ये है कि जो हम कैंडल यहाँ पे देखेंगे वो यहाँ पे ऐसी डॉजी नहीं होनी चाहिए, उसका यहाँ पे छोटी सी बॉडी और बड़ा सा वहाँ पे शेडो या जिसको हम यहाँ पे विक बोलते हैं वो यहाँ पे नहीं होना चाहिए। स्ट्रेंथ का मतलब मेरा सिंपल सा ये है कि जो भी कैंडल है उसका यहाँ पे ऐसी बॉडी बन जाए या ऐसी बॉडी बन जाए, छोटा सा ऊपर विक बन जाए, कोई दिक्कत नहीं है, पर उसमें स्ट्रेंथ होनी चाहिए वो कैंडल में, समझ रहे हो। ये स्ट्रेंथ वाली कैंडल होती है, ये घिसी पिटी कैंडल होती है, इनका कोई फायदा नहीं है, ये सिर्फ टाइम पास करने के लिए आती है। ये कैंडल्स का मतलब क्या होता है, ये जो ऐसे घिसी पिटी सी कैंडल बनती है, इनका मतलब ये है कि यार मार्केट में ना कंफ्यूजन है, नीचे से यहाँ से इसको जो बायर्स है वो यहाँ से इसको ऊपर ले जाना चाहते हैं और यहाँ से ऊपर से जो सेलर्स है वो इसको यहाँ पे नीचे ले जाना चाहते हैं, इसलिए ये बीच में क्लोज हो जाती है, इसका यहाँ पे कोई बॉडी बनती नहीं है, तो इस कैंडल में कोई स्ट्रेंथ नहीं होती है। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि कैंडल विद स्ट्रेंथ, हमें स्ट्रेंथ वाली कैंडल देखनी है। क्लोज बोथ ईएमए जो यहाँ पे है, अगर हम ऊपर के साइड खेल रहे हैं, यहाँ पे आपको साथ साथ मैं ड्रॉ भी करता जाता हूँ, एक बार पुराना यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे लेट सपोज ये मूविंग एवरेज है, ठीक है, ये मूविंग एवरेज यहाँ पे जा रही है, थोड़ा सा यहाँ पे मूविंग एवरेज में डिफरेंस हुआ क्योंकि हम दोनों 40-40 का ले रहे हैं, एक का ले रहे हैं कि हम 40 डेज पुरानी कैंडल्स का हाई का वहां पे ले रहे हैं मेजरमेंट एंड दूसरी का हम 40 डेज लो का वहां पे ले रहे हैं। अब जो दोनों में यहाँ पे डिफरेंस आएगा, यहाँ पे ये कैंडल बनती जा रही है, ठीक है, अब यहाँ पे ये कैंडल बनी, ये candle close above both EMA, ये इसके ऊपर क्लोज करी है, ये वाली कैंडल ये इसके ऊपर भी यहाँ पे क्लोज करी है, और इसकी जो बॉडी है, ये जो बॉडी है ना यहाँ पे body at least 30 to 40% above close होनी चाहिए। अभी हम यहाँ पे ऊपर की बात कर रहे हैं, अप साइड की बात कर रहे हैं, डाउन साइड का भी आपको मैं समझा दूंगा। जब ये वाली कैंडल ऐसे ऊपर बंद होगी, ये वाली यहाँ पे, ये वाली कैंडल को हम यहाँ पे कंसीडर करने वाले हैं। अब यहाँ पे आपकी एंट्री कहाँ पे होगी, ये मैं आपको नेक्स्ट पॉइंट में यहाँ पे बता रहा हूँ। एंट्री आपकी क्या होगी, next candle cut previous candle, जो इसकी अगली कैंडल यहाँ पे बनेगी, ये कैंडल आपकी ऊपर क्लोज होगी, हमारी ये वाली कंडीशन यहाँ पे फुलफिल हो गई है। अब यहाँ पे हमारी एंट्री कहाँ पे होने वाली है, ये 6 पॉइंट यहाँ पे देखिए, next candle cut previous candle, जो इसके ऊपर यहाँ पे कैंडल बन रही है, इसके नीचे यहाँ पे विक बन गई या कुछ भी है वहां पे, यहाँ से बॉडी उसकी बननी स्टार्ट हो गई। और जैसे ही ये वाला जो इसका हाई था, लेट सपोज इसका हाई है यहाँ पे 320, एक एग्जांपल यहाँ पे ले रहे हैं, और जैसे ही अगली जो कैंडल यहाँ पे बनी है ये यहाँ पे 320.5, 321, जैसे ही इसको काटती है, यहाँ पे क्लोजिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ कट करने की बात कर रहा हूँ, आपकी यहाँ पे एंट्री हो जाएगी।
समझ रहे हो आप इस चीज को? यहाँ पे आपकी एंट्री हो जाएगी। एंट्री के लिए आपको ये वाली नेक्स्ट कैंडल का वेट करना ही करना है, ये मेन है। ये कंफर्मेशन आपको देगी कि जो यहाँ पे नीचे का एक ट्रेंड आ रहा था, ये वाली कैंडल ने स्ट्रेंथ दिखाई है, यहाँ पे कोई इन्वेस्टर की एंट्री हुई है, और ये वाली कैंडल जैसे ही पुरानी वाली कैंडल का हाई ब्रेक करती है वैसे ही हमारी यहाँ पे एंट्री हो जाएगी और आराम से आप इसका यहाँ पे 50 से 70 पॉइंट्स आप यहाँ पे इसका ले सकते हैं। Nifty अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो। अब यहाँ पे दोबारा से हम एक डाउनवर्ड का यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं। देखो अभी तो जस्ट आपको बेसिक समझा रहा हूँ, जब हम टर्मिनल पे जाएंगे आपको और चीजें यहाँ पे क्लियर होगी। जस्ट अभी यहाँ पे बेसिक समझते जाइए। यहाँ पे हम दोबारा से मूविंग एवरेज ले रहे हैं, यहाँ से एक ट्रेंड ऐसे आ रहा है, ठीक है। अब हम यहाँ पे डाउनवर्ड की बात कर रहे हैं। एक कैंडल यहाँ पे ऐसी बन गई, ये कैंडल कौन सी है हमारा, यहाँ पे देखिए स्ट्रेंथ है इस कैंडल में, यस ये कैंडल एकदम यहाँ पे स्ट्रेंथ वाली बनी है, यहाँ पे थोड़ा सा विक बना लो, ठीक है। तो ये कैंडल हमारी स्ट्रेंथ वाली है, ये पॉइंट हमारा क्लियर है। क्या ये क्लोज हो रही है बिलो the EMA? बिल्कुल क्लोज हो रही है। ये इसके नीचे भी क्लोज हो रही है और ये इसके नीचे भी क्लोज हो रही है। ये हमारा पहला ईएमए है, ये दूसरा ईएमए है, ये इसके नीचे क्लोज हो रही है। क्या इसकी बॉडी 30 टू 40% बिलो क्लोज हो रही है? बिल्कुल क्लोज हो रही है। इसके नीचे यहाँ पे जैसे ही इसका लो काटे, ये वाली अगली कैंडल आपकी यहाँ पे एंट्री हो जाएगी। जब हम यहाँ पे नीचे की साइड खेल रहे हैं एंट्री होगी, यहाँ पे भी आप आराम से अपना 50 से 70 पॉइंट्स की गेम यहाँ पे खेल सकते हैं। समझ आ गई इतनी चीज? बहुत ही सिंपल आपको एग्जांपल के साथ मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ। यहाँ पे इसका स्टॉप लॉस क्या होगा, बहुत इंपॉर्टेंट। यहाँ पे आपका जो स्टॉप लॉस रहने वाला है, प्रीवियस कैंडल का जो लो होगा या प्रीवियस कैंडल का जो हाई होगा, वो इसका यहाँ पे स्टॉप लॉस रहने वाला है। अब यहाँ पे नीचे वाला एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पे इसका स्टॉप लॉस क्या होगा, ये जो यहाँ पे ये कैंडल बनी है, जो कैंडल काटी थी ये मूविंग एवरेज को, इसका यहाँ पे ऊपर का यहाँ पे ये स्टॉप लॉस रहेगा आपका। अगर आप नीचे की साइड खेल रहे हो तो ऑब्वियसली आप हाई का लोगे, अगर आप वहां पे ऊपर की साइड खेल रहे हो तो जो वहां पे कैंडल मूविंग एवरेज का यहाँ पे काटी थी ये आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। इसके ऊपर यहाँ पे कोई भी कैंडल बनती है यहाँ पे आपकी एंट्री होती है। समझ गए इतनी चीज? बस यही मैंने आपको ये रूल समझाना था। ये कॉपी में अभी लिख लीजिए, वीडियो को एक मिनट पॉज कर लीजिए, फिर इसके बाद हम डायरेक्टली टर्मिनल पे चलते हैं। अब यहाँ पे आ गए हम अपने टर्मिनल पे। मैं यहाँ पे देखो, यहाँ पे Nifty 50 का मैंने चार्ट यहाँ पे लगाया हुआ है। 30 मिनट्स का मैंने यहाँ पे टाइम फ्रेम लिया हुआ है। जिसको यहाँ पे टाइम फ्रेम का नहीं समझ में आता, जस्ट आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। आप कोई भी टर्मिनल वहाँ पे यूज करते हो, सब में आपको ये टाइम फ्रेम का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। 30 मिनट्स आप यहाँ पे लगा लीजिएगा। यहाँ पे आपको स्टडीज में जाना है। देखो अगर आप धन वहाँ पे यूज करते हो, वहाँ पे डायरेक्टली आपको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का वहाँ पे ऑप्शन आ जाता है। अगर आप यहाँ पे काइट ये जीरोधा आप यहाँ पे यूज कर रहे हो तो यहाँ पे मूविंग एवरेज आप लगाएंगे। यहाँ पे आपको पीरियड क्या यूज करना है, जैसे कि आपको मैंने नोट्स में वहाँ पे लिखवाया 40 का। फील्ड आपको क्या यहाँ पे यूज करनी है, पहली हम यहाँ पे करेंगे हाई, ठीक है, जो आपका दूसरा पॉइंट था उसमें मैंने हाई वहां पे यूज किया है। और टाइप देखो, अगर आप जीरोधा यूज करते हो तो यहाँ पे आपको एक्सपोनेंशियल लगाना है।
अगर आप धन यूज़ कर रहे हो तो डायरेक्टली आपको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का वहाँ पे आपको अलग से ही ऑप्शन दिख जाता है, डायरेक्टली आप उसको वहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। एंड अगर आपको उसको कलर वहाँ पे चेंज करना है, जैसे कि मेरा ब्लैक पीछे आपको देखेंगे बैकग्राउंड है, तो मैं व्हाइट यहाँ पे यूज़ कर लूँगा एंड इसको यहाँ पे डन कर दूंगा। ऐसे ही हमें एक और मूविंग एवरेज यहाँ पे लगानी है, तो मैं इसी पे दोबारा क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं अगेन इसको यहाँ पे 40 कर रहा हूँ। फील्ड यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, पहले हमने हाई यहाँ पे सिलेक्ट किया था, अब मैं यहाँ पे लो सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। टाइप यहाँ पे क्या आ गया, एक्सपोनेंशियल आ गया, और अगेन मैं इसका यहाँ पे जो कलर है वो यहाँ पे व्हाइट कर रहा हूँ। दोनों आप कलर सेम यहाँ पे यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब यहाँ पे हम कहीं भी अपना शुरू कर देते हैं, कहीं से भी यहाँ पे शुरू कर देते हैं। चलो यहाँ से शुरू कर देते हैं, बहुत बढ़िया मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ये यहाँ पे ये वाला कैंडल से शुरू करते हैं। अब रूल बुक आप यहाँ पे ध्यान से देखते जाइएगा, मैं आपको एक एक चीज़ यहाँ पे समझाऊंगा। यहाँ पे ये कैंडल शुरू हुई, ठीक है, यहाँ पे 9:15 आप नीचे टाइम देखते जा रहे हैं। दूसरी कैंडल आई, ये स्ट्रेंथ वाली कैंडल थी, इसने पहला तो चलो मूविंग एवरेज थोड़ा बहुत काटने की कोशिश कर रहा है, बट ये दूसरे तक नहीं काटा। ये अब तीसरी कैंडल यहाँ पे देखेंगे, ये सवा दस के करीब आई है, क्योंकि हम 30 मिनट्स का यहाँ पे टाइम यूज़ कर रहे हैं, टाइम फ्रेम यूज़ कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि हर एक कैंडल ये 30 मिनट की एक कैंडल यहाँ पे बन रही है। ये जो तीसरी कैंडल यहाँ पे आई, ये पहले वाले मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज करी, सही है। दूसरे मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज करी, ये भी सही है। क्या ये स्ट्रेंथ वाली कैंडल थी? बिल्कुल। क्या ये स्ट्रेंथ वाली कैंडल थी? बिल्कुल, ये स्ट्रेंथ वाली कैंडल थी। इसने हमारी सारी कंडीशंस को फुलफिल किया है। अब हमें वेट क्या करना है, इसका लो कटे। क्या ये कैंडल यहाँ पे लो काटा? ये तो वैसी ग्रीन कैंडल बन गई, तो ये अभी हमारी नहीं है। हम वेट करेंगे कैसे इसने यहाँ पे लो काटा है। यहाँ पे इसने लो काटा है, काटा। जैसे इसने यहाँ पे लो काटा, क्या ये हमें अच्छे टारगेट दे सकता था? बिल्कुल दे सकता था। मैं तो देखो आपको यहाँ पे 50-70 पॉइंट्स की कर रहा हूँ, अगर आपको ट्रेल करना आता है तो आप Nifty में ही 100-150 पॉइंट्स आप यहाँ पे ले सकते हो, समझे। आप इसको यहाँ पे देख लीजिए, Nifty में आराम से आपको 100 से 150 पॉइंट यहाँ पे मिल सकते हैं। चलो इसके बाद और यहाँ पे कोई एग्जांपल देख लेते हैं। यहाँ पे इसकी हुई, ये देखिए, ये यहाँ पे हमारी कंडीशन फुलफिल हो रही है, जो हमारी कंडीशन थी, ये स्ट्रेंथ वाली कैंडल। चलो इसको अगर आप स्ट्रेंथ वाली कैंडल मान भी लेते हो, क्या इस कैंडल ने यहाँ पे लो काटा है? क्या ये कैंडल कोई रेड बनी है इसके बाद? नहीं बनी है, ये ग्रीन बनी है। और वैसे भी ये वहां पे लास्ट कैंडल थी पूरे दिन की, ये अगले दिन का यहाँ पे चार्ट शुरू हो गया। तो यहाँ पे तो हमारा जो सिग्नल है, ये जो हमारा सेटअप है, इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे ट्रेड नहीं करने वाले थे, समझ गए। ये हमारा नेक्स्ट डे यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। अब नेक्स्ट डे का यहाँ पे ले लीजिए, ये ग्रीन कैंडल बनी, स्ट्रेंथ वाली कैंडल। अगली कैंडल ये देखो, यहाँ पे ये कैंडल काट रही है, पर इसमें इतनी स्ट्रेंथ नहीं है, समझ गए। तो यहाँ पे भी अभी हमारा सिग्नल काम नहीं कर रहा है, इन the sense कि जो हमारा रूल्स हमने लिखे हैं वो यहाँ पे फुलफिल अभी नहीं हो रहे हैं। हम थोड़ा सा यहाँ पे आगे चल पड़ते हैं। यहाँ पे देखो बहुत बड़ी आपको स्ट्रेंथ वाली कैंडल मिल रही है, ये देखो ये वाली, ये आपको स्ट्रेंथ वाली कैंडल मिल रही है, पर क्या इसका लो काटा? अभी तक लो नहीं काटा है, तो यहाँ पे भी हम सिग्नल अभी तक नहीं लेने वाले हैं जब तक इसका लो यहाँ पे ना काटे। देखो अगर बाद में लो काटता है ना तो आपको जो मैं आपको 50 60 70 पॉइंट बोल रहा हूँ वहां पे आपके वो 20-30 पॉइंट आ जाते हैं। बट ये काम ज़रूर करता है ये सेटअप, जब भी ये वहाँ पे इंप्लीमेंट होगा जो हमारे रूल्स के अकॉर्डिंग, तब आपको बहुत अच्छे पॉइंट्स यहाँ पे देके जाएगा। अब यहाँ पे आ जाइए, ये वाला सेटअप को यहाँ पे देखिए, क्या मस्त सेटअप बना है यहाँ पे। ये देखो यहाँ पे ये कैंडल 30 से 40% यहाँ पे ऊपर क्लोज कर रही है। अगली कैंडल ने जैसे ही इसका यहाँ पे हाई काटा, क्या आपको 50 60 100 पॉइंट आराम से नहीं मिल सकते थे? बहुत अच्छे पॉइंट्स आपको यहाँ पे मिल सकते थे। तो यही सेटअप को आपको यहाँ पे यूज़ करना है। मैं आपको और भी यहाँ पे बैक टेस्टिंग करके दिखा देता हूँ। ये देखो थोड़ा सा ये हैंग हो गया मेरा कंप्यूटर, रुक जा भाई। ये हमारे पास पहली यहाँ पे कैंडल बनी दिन की, ये वाली आप कैंडल देखेंगे, इसने पहले मूविंग एवरेज को तो काट दिया, क्या इसने दूरी, दूसरी को काटा? नहीं काटा। तो ये यहाँ पे हमारा सिग्नल कैंसिल होता है। अब यहाँ पे आप आ जाइए, ये यहाँ पे देखिए, ये मूविंग एवरेज को यहाँ पे अभी तक नहीं काटा है, दूसरी को इसने मूविंग एवरेज को यहाँ पे जैसे ही काटा, क्या इसके बाद अगली कैंडल ने इसका हाई काटा? बिल्कुल काटा। क्या हम यहाँ पे 100-150 पॉइंट का खेल सकते थे? बिल्कुल खेल सकते थे और हमने खेला भी है। यहाँ पे ये स्ट्रेटेजी काम कर रही है, ठीक है। आपको वेट करना है अपने सेटअप का, जैसे ही आपका सेटअप वहां पे बढ़िया चलेगा आपको अच्छे पॉइंट्स वहां पे देके जाएगा। अब आप सभी के लिए यहाँ पे होमवर्क ये है कि ये तो मैंने आपको Nifty 50 का दिखा दिया, अब आप अगर यहाँ पे इसको bank Nifty में भी यहाँ पे करोगे आपके होश उड़ जाएंगे, आप बोलोगे कि भैया क्या चीज़ आपने बता दी। यहाँ पे आपको bank Nifty में बहुत बढ़िया पॉइंट्स आपको मिल सकते हैं। यहाँ पे आप देखोगे ये स्ट्रेंथ के साथ इसको काटा, ये वाला कैंडल स्ट्रेंथ के साथ जैसे ही इसने काटा, क्या आपको यहाँ पे 100, 150, 200, इवन 500 पॉइंट्स नहीं मिल सकते थे? बहुत इजीली आपको मिल सकते थे। और भी यहाँ पे आपको bank Nifty का भी आपको एक दो एग्जांपल यहाँ पे दिखा देता हूँ, जहां जहां पे भी ये स्ट्रेंथ के साथ काट रहा है वहां पे आपको देखना है, ठीक है। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैंडल आपको स्ट्रेंथ वाली देखनी है। जैसी वो कैंडल स्ट्रेंथ वाली काटेगी, जैसी ये स्ट्रेंथ वाली कैंडल बनी, इसका लो जैसे ही कटे भैया, जैसे ही यहाँ पे देखो ये लो कटा और आराम से आपको पॉइंट्स मिल सकते थे, आराम से आप उसको ट्रेल वहां पे कर सकते हो, समझे। और यहाँ पे पीछे आ जाइए, यहाँ पे और पीछे आते जाइए। अब यहाँ पे लोग बोलेंगे कि भैया ये देखो यहाँ पे ये वाली कैंडल क्या स्ट्रेंथ वाली थी, बट क्या इसकी बॉडी यहाँ पे 30 टू 40% ऊपर गई है? नहीं गई है। तो यहाँ पे हमारी स्ट्रेटेजी काम नहीं करेगी, ठीक है। अब स्ट्रेटेजी काम कहाँ पे करेगी, यहाँ पे देखो ये bank Nifty में इसने 30 टू 40% अपनी बॉडी यहाँ पे नीचे क्लोज करी है, बिल्कुल करी है। क्या उसके बाद यहाँ पे अगली कैंडल ने इसका लो काटा? बिल्कुल काटा। क्या हमें 100-150 पॉइंट मिल सकते हैं? बहुत ईजिली यहाँ पे मिल सकते हैं, वही तो हमें चाहिए, हमें पॉइंट्स लेने हैं। अगर आप इसको यहाँ पे आराम से स्कैल्पिंग भी करोगे ना तो स्कैल्पिंग में तो बहुत बढ़िया आपका काम कर जाएगी। बट मेरी हर बार रिकमेंडेशन यही है कि आप इसको 30 मिनट्स पे वहाँ पे देखिए, 30 मिनट्स में आपको अच्छी कंफर्मेशन वहाँ पे मिल जाती है, जिससे आप इस स्ट्रेटेजी में वहाँ पे बढ़िया काम कर सकते हो। अब यहाँ पे कहीं और भी देख लेते हैं, लास्ट यहाँ पे देखने वाला हूँ। अब यहाँ पे ये देख लो, यहाँ पे ये कैंडल देखो कितनी शानदार बनी है। ये कैंडल नीचे से शुरू हुई पहली मूविंग एवरेज से दूसरी मूविंग एवरेज तक 30 से 40 परसेंट बॉडी भी इसके ऊपर थी और पूरी स्ट्रेंथ वाली कैंडल थी। अगली कैंडल पे ही यहाँ पे अगली कैंडल पे ही इसने हाई काटा और आराम से आपको कितने पॉइंट्स मिले होंगे सोचो। तो इसलिए आपको बोल रहा हूँ ये स्ट्रेटेजी की यहाँ पे 80 परसेंट तक एक्यूरेसी है, पर जब आपके जो आठ ट्रेड सही होंगे ना, वो आपको अगर आपको ट्रेल करना आता है, क्या करना होता है, अगर आपको ट्रेल करना आता है कि आपका जो स्टॉप लॉस है, लेट सपोज आपने पहले यहाँ पे स्टॉप लॉस इसके नीचे लगाया था, अब जैसे ही ऊपर जाना स्टार्ट हुआ तो आपने ये स्टॉप लॉस को यहाँ से हटा के यहाँ पे लगा लिया कि आपका प्रॉफिट या ब्रेक इवन तो आपका वहां पे बच जाए, आपको लॉस वहां पे ना हो। अब यहाँ पे ऊपर जाना स्टार्ट हुआ तो आपने इसका स्टॉप लॉस यहाँ पे लगा दिया, समझ रहे हो, इसको यहाँ पे कर, इसको यहाँ पे बोलते हैं ट्रेल करना। तो यहाँ पे आप ट्रेल करते जाओगे तो बहुत मोटा अच्छा खासा प्रॉफिट आप इस स्ट्रेटेजी से ले सकते हो। सो I hope आपको ये स्ट्रेटेजी यहाँ पे बहुत अच्छी लगी होगी। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये स्ट्रेटेजी कैसी लगी। And it's my humble request, जो हमारी यहाँ पे हेल्पलाइन है वहाँ पे इसका फीडबैक ज़रूर देना इस स्ट्रेटेजी का कि आपको ये स्ट्रेटेजी वहाँ पे कैसी लगी और क्या आपको एक्यूरेसी मिल रही है ये स्ट्रेटेजी को वहाँ पे यूज़ करते हुए। आपके फीडबैक का हम सब वहाँ पे वेट करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत छोड़ना। एंड जितने भी आपके ट्रेडर दोस्त है सबके साथ ये वीडियो को यहाँ पे शेयर करना कि उनको भी ये स्ट्रेटेजी के बारे में पता लगे। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।